हेलो क्लास टेन, आज हम व्याकरण का आखिरी टॉपिक पढ़ेंगे, रस। तो हम देखेंगे रस क्या है, रस कितने प्रकार के होते हैं और उन प्रकारों के बारे में हम जानेंगे। रस रस से तात्पर्य काव्य का आनंद प्राप्त करने से है। जब हम किसी कहानी, कविता, नाटक, उपन्यास, फ़िल्म आदि को पढ़ते, देखते या सुनते हैं, तब पाठक, श्रोता या दर्शक को जिस सुख, दुख एवं आनंद की अनुभूति होती है, वही काव्य में हम उसे रस कह, कहते हैं। <clears throat> आचार्य भरत मुनि ने रस की निष्पत्ति अर्थात उत्पत्ति का मूल सूत्र इस प्रकार दिया था। विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद्रस निष्पत्ति। अर्थात यहाँ उन्होंने कहा था विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है, रस की उत्पत्ति होती है। तो ये विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव क्या है, इसे हम आगे देखेंगे जब हम रस के अवयव और अंग देखेंगे। तो रस हमें समझ में आ गया कि रस क्या है। जब हम किसी कहानी, कविता, नाटक, उपन्यास, फ़िल्म आदि को देखते हैं तो हमारे मन में जो सुख, दुख, आनंद की अनुभूति होती है वही रस है। अब रस के अवयव या अंग, रस के चार अवयव या अंग हैं। स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, संचारी या फिर उसे हम व्यभिचारी भाव भी कहते हैं। इन चारों के संयोग से ही भरत मुनि ने माना है कि रस की उत्पत्ति होती है। अब इस तरह से हम देख सकते हैं रस के अंग, चार अंग है, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, संचारी या व्यभिचारी भाव। फिर विभाव के भी दो भेद हैं, आलंबन, उद्दीपन। आलंबन के भी दो भेद हैं, आश्रय और विषय। अनुभाव के यहाँ चार भेद हैं, सात्विक, कायिक, वाचिक, आहार्य। इन सभी के बारे में हम अभी यहाँ पढ़ेंगे। स्थायी भाव, प्रत्येक मनुष्य के चित्त, हृदय में प्रेम, दुख, क्रोध, आश्चर्य, उत्साह आदि भाव स्थायी रूप में मतलब हमेशा से विद्यमान रहते हैं, उन्हें ही हम स्थायी भाव कहेंगे। स्थायी भाव हमारे हृदय में छिपे रहते हैं और ये अनुकूल वातावरण उपस्थित होने पर ही स्वयं ही जागृत होते हैं। अर्थात ये सब भाव क्या है, हमारे हृदय में स्थायी रूप से मौजूद है। जब हम देखते हैं, जब हम कभी आ, कोई दुख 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 का दृश्य देखते हैं तो हमारे मन में दुख का भाव उत्पन्न हो जाता है। तो ये क्या है, स्थितिवश अनुकूल वातावरण देखकर या फिर उसके अनुसार ही यह भाव हमारे हृदय से उत्पन्न हो जाते हैं। इन्हें ही हम कहेंगे स्थायी भाव। विभाव, विभाव से अभिप्राय उन वस्तुओं एवं विषयों से, विषयों के वर्णन से है जिनके प्रति सहृदय के मन में किसी प्रकार का भाव या संवेदना जागृत होती है। अर्थात भाव के जो कारण होते हैं उन्हें विभाव कहते हैं। अर्थात जो कारण, जिस कारण से हमारे हृदय में भाव उत्पन्न हो रहा है उसे हम विभाव कहेंगे। विभाव के ही पहले बता दिया गया कि दो भेद हैं, आलंबन और उद्दीपन। अब आलंबन और उद्दीपन क्या है वो आगे देखते हैं। आलंबन विभाव, जिन व्यक्तियों या पात्रों के आलंबन या सहारे से, आलंबन का अर्थ क्या होता है? सहारा। सहारा से स्थायी भाव उत्पन्न होते हैं, वे आलंबन विभाव कहलाते हैं। जैसे नायक, नायिका, इनके माध्यम से हम देख सकते हैं कि उनके मन में जो भाव उत्पन्न होता है वह आलंबन विभाव होगा। आलंबन के भी दो प्रकार हैं, आश्रय और विषय। जिस व्यक्ति के मन में भाव उत्पन्न होते हैं उन्हें हम आश्रय कहेंगे और विषय जिस वस्तु या व्यक्ति के लिए आश्रय के मन में भाव उत्पन्न होते हैं उन्हें विषय कहेंगे। मतलब जिनके मन में भाव उत्पन्न हो रहे हैं वह आश्रय है और जिसको देखकर भाव उत्पन्न हो रहे हैं वह विषय है। जिस प्रकार से उदाहरण हम देख सकते हैं आ, कि अगर हमने आ, अगर हम जंगल में गए और हमने शेर देखा और शेर को देखते ही हमारे मन में भाव उत्पन्न हुआ कि कौन सा भाव? डर का भाव, जो कि स्थायी भाव है, जो हमारे मन में हमेशा से रहता है, पर परिस्थितिवश वह उत्पन्न होता है। तो हम क्या है? आश्रय हैं और विषय क्या है? वह शेर, जिसको देखकर हमारे मन में भाव उत्पन्न हो रहा है। उद्दीपन विभाव क्या है? आश्रय के मन में उत्पन्न हुए स्थायी भाव को और तीव्र करने वाले विषय की बाहरी चेष्टाओं और बाह्य वातावरण को उद्दीपन विभाव कहते हैं। जैसे जैसे मैंने कहा कि मैं जंगल हम जंगल में गए और हमने शेर देखा और हम, हमारे अंदर डर का भाव उत्पन्न हुआ। अब बाहरी चेष्टाएँ, विषय की बाहरी चेष्टाएँ, जो विषय क्या था? शेर। शेर दहाड़ रहा है या फिर बाह्य वातावरण, बाहरी वातावरण, जंगल में सन्नाटा है, अंधेरा है, तो ये सब क्या करेंगे? हमारे डर को और बढ़ाएँगे, हमारे भाव को और बढ़ाएँगे। तो यही यही है उद्दीपन विभाव, जो हमारे भाव को और बढ़ाते हैं। अनुभाव, यहाँ अनुभाव क्या है? अनु का अर्थ है पीछे, अर्थात बाद में। स्थायी भाव के उत्पन्न होने पर उसके बाद भी भाव उत्पन्न होते हैं। मतलब स्थायी भाव उत्पन्न हो गया, हम हमारे अंदर डर का भाव उत्पन्न हुआ, अब उसके बाद भी अन्य भाव उत्पन्न होते हैं, उसे हम अनुभाव कहते हैं। वे स्थायी भाव नहीं होते हैं, इसीलिए इन्हें अनुभाव कहा गया है। अनुभाव क्या होते हैं? चार प्रकार के होते हैं, हमने यहाँ पे देखा। पहला है सात्विक, जो अनुभव मन में आए भाव के कारण स्वतः मतलब स्वयं ही प्रकट हो जाते हैं, वे है सात्विक।
कायिक, शरीर में होने वाले अनुभव कायिक है। हो सकता है हम डर के मारे कांपने लगे तो वो कायिक अनुभव है। वाचिक जब काव्य में क्या हो जब हम हमारे अंदर स्थायी भाव उत्पन्न हो और उसके साथ साथ हम क्या कर, क्या हो, हमारे, हम ठीक से बोल ना पा रहे हों, हम, हमारी बोल, बोलती बंद हो जाए तो उसे हम कहेंगे वाचिक अनुभव। आहार्य आहार्य है वेशभूषा में परिवर्तन होना। वेशभूषा में डर के मारे कोई परिवर्तन आ गया तो उसे हम कहेंगे आहार्य अनुभव। आगे है संचारी या फिर व्यभिचारी। संचारी भाव को व्यभिचारी भाव भी कहते हैं। क्यों कहते हैं हम आगे देखेंगे। मन में चंचल या अस्थिर विकारों को संचारी भाव कहते हैं। स्थायी भाव तो हमने जान लिया कि जो स्थायी रूप से हमारे हृदय में उपस्थित रहते हैं उन्हें स्थायी भाव कहते हैं। पर संचारी भाव वे भाव है जो कि कुछ क्षण के लिए आते हैं और फिर चले जाते हैं, इसीलिए इन्हें व्यभिचारी भाव भी कहते हैं। और संचारी भाव की संख्या यहाँ तैंतीस बताई गई है। इनमें से मुख्य है संचारी भाव शंका, निंद्रा, मद, आलस्य, दीनता, चिंता, मोह, स्मृति, धैर्य, लज्जा, चपलता, आवेग, हर्ष, गर्व, विषाद, उत्सुकता, उग्रता, त्रास आदि। जैसे कि हम अगर जब हमारे मन में डर का भाव उत्पन्न हुआ तो डर के भाव के साथ हो सकता है हम बेहोश हो जाएं, तो ये क्या है, संचारी भाव है। ये कुछ देर के लिए आते हैं, फिर हम होश में आ जाएंगे और वो चले जाएंगे। इस तरह से यहाँ रस के नाम दिए गए हैं, उनके स्थायी भाव दिए गए हैं और संचारी भाव, मतलब स्थायी भाव के साथ जो जो संचारी भाव हमारे मन में, हृदय में आते हैं, वे सब हैं यहाँ। अब रस के भेद, रस के मुख्यतः नौ भेद हैं, पर बाद के आचार्यों ने दो और भेदों को स्थायी भाव के मान्यता देते हैं देते हुए रसों की संख्या ग्यारह बताई है। यहाँ पे भी ग्यारह रस है और ग्यारह स्थायी भाव है और उनसे जुड़े हुए यहाँ संचारी भाव है। आ, सबसे पहला रस क्या है? श्रृंगार रस, उसका भाव है रति। तो श्रृंगार रस हम देखेंगे जब नायक नायिका के मन में एक दूसरे के प्रति प्रेम लगाव उत्पन्न होकर विभाव, अनुभाव एवं संचारी भाव के योग से स्थायी भाव रति जागृत होती है, क्योंकि श्रृंगार रस का स्थायी भाव है रति, तो श्रृंगार रस कहलाता है। इसे रसराज भी कहते हैं, मतलब सभी रसों का राजा कहा जाता है श्रृंगार रस को। इसका स्थायी भाव है रति। इसके दो भेद भी हैं, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। श्रृंगार रस के दो भेद हैं, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। संयोग श्रृंगार, नायक और नायिका का मिलन संयोग श्रृंगार कहलाता है। उदाहरण देखते हैं, तन संकोच मन परम उछाहूं, गुण प्रेम लखी परह न काहूं, जाई समीप राम छवि देखी, रही जनु कुंवारी चित्र अनुरेखी।
यहाँ पे हम देखेंगे कि स्थायी भाव क्या है यहाँ? संयोग श्रृंगार का रति। आश्रय क्या है? नायिका अर्थात सीता जी। विषय क्या है? किसको देखकर श्रृंगार का भाव उत्पन्न हो रहा है? नायक अर्थात श्री राम को देखकर। उद्दीपन, समीप जाना, छवि देखना। संचारी भाव क्या हो सकता है? सीता जी के मन में जब प्रेम का श्रृंगार का भाव उत्पन्न हो रहा है तो सीता जी का जड़वत रह जाना, मतलब स्थिर रह जाना। इस तरह से हम प्रत्येक रस को इस तरह से दर्शा सकते हैं। अब दूसरा है वियोग श्रृंगार। जहाँ नायक और नायिका के वियोग का वर्णन हो वहाँ वियोग श्रृंगार होगा। देखते हैं उदाहरण। विरह का जलजात जीवन विरह का जलजात, वेदना में जन्म करुणा में मिला आवास, अश्रु चुनता दिवस इसका अश्रु गिनती रात, जीवन विरह का जलजात। यहाँ पर स्थायी भाव क्या है? रति है, प्रिया वियोग है, वियोग का वियोग श्रृंगार है ये। आश्रय है नायिका, विषय है नायक, उद्दीपन है नायक से दूरी, नायक से दूरी होने के कारण उनके अंदर वियोग श्रृंगार रस उत्पन्न हुआ। अनुभाव क्या है? वेदना, पीड़ा अनुभव करना। आ, संचारी भाव क्या हो सकता है? विलाप करना, रोना। वियोग में हम क्या करते हैं? विलाप करते हैं या फिर रोते हैं। दूसरा रस है करुण रस। जब प्रिया या मनचाही, प्रिय या मनचाही वस्तु के नष्ट होने या उसके कोई अनिष्ट होने पर हृदय शोक से भर जाता है तो तब करुण रस जागृत होता है। जब हमारी कोई मनचाही वस्तु, मनपसंद वस्तु टूट जाए, नष्ट हो जाए तो हमारे अंदर करुण रस जागृत होता है, उत्पन्न होता है। उदाहरण, मेरे हृदय के हर्ष आ हाँ अभिमन्यु अब तू है कहाँ। यहाँ स्थायी भाव हम देखेंगे शोक है, करुण रस, करुण रस का स्थायी भाव शोक है। आश्रय है द्रौपदी, विषय है अभिमन्यु, उद्दीपन है शोकाकुल वातावरण, अनुभाव है रोना, विलाप करना, संचारी भाव है द्रौपदी का अभिमन्यु को याद करना, बीच बीच में जड़ हो जाना इत्यादि। तो इस तरह से हमने यहाँ करुण रस का उदाहरण देखा। उस तरह से तीसरा है वीर रस। युद्ध अथवा किसी कठिन कार्य को करने के लिए हृदय में निहित उत्साह, स्थायी भाव के जागृत होने से प्रभाव स्वरूप जो भाव उत्पन्न होता है उसे हम वीर रस कहते हैं। यहाँ वीर रस का एक उदाहरण दे दिया गया है। मतलब जब भी हम कोई आ, कोई युद्ध देखे, कोई लड़ाई देखे तो हमारे मन में भी एक उत्साह उत्पन्न हो जाता है और उस तभी हमारे आ, मन में वीर रस की उत्पत्ति होती है। उदाहरण देखते हैं। चरत तुरंग चतुरंग साजी शिवराज, चरत प्रताप दिन दिन अति जंग में, भूषण चढ़त मरहट अन के चित चाव, खग खुली चढ़त है अरिन के अंग में, भौसला के हाथ गढ़ कोट है चरत, अरी जोट है चरत एक मेरु गिरिश्रृंग में, तुर्कान गम व्योमयान है चढ़त बिनु, मन है चढ़त बदरंग अवरंग में। यहाँ पे वीर रस का वर्णन था और स्थायी भाव क्या है वीर रस का? उत्साह। आश्रय क्या है? शिवाजी। और विषय क्या है? औरंगज़ेब और तुर्क। उद्दीपन, शत्रु का भाग जाना, मर जाना। अनुभव क्या हो रहा है? घोड़ों का चढ़, चढ़ना, सेना सजाना, तलवार चलाना इत्यादि। संचारी भाव, उग्रता, क्रोध, चाव, उत्साह आदि, ये सब संचारी भाव उत्पन्न होते हैं वीर रस के आने पर। उसके बाद है विभत्स रस। विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के मेल से घृणा, स्थायी भाव जागृत होता है, तब तब हमारे मन में विभत्स रस जन्म लेता है। जब हम किसी घृणित वस्तु को देख लेते हैं तो हमारे मन में घृणा उत्पन्न होगा, घृणा का भाव उत्पन्न होगा और तब विभत्स रस जन्म लेगा। सिर पर बैठ्यो काग, आँख दो खात निकारत, खींचत जीबही स्यार, अति ही आनंद कर धारत। गिद्ध जांग कहे खोदी खोदी कै मांस उचारत, स्वान अंगूरिन काटी काटी कै खात विचारत। बहु चील नोच ले जात तुच्छ मोद भरियो सर सबको हियो। मनु ब्रह्म भोज जजिमान को आज भिखारिन कहे दियो। यह स्थायी भाव है जुगुप्सा, जुगुप्सा का भाव है। आश्रय है देखने वाला जो देख रहा है। विषय है मृत शरीर, मृत शरीर को देख रहा है जिस कारण घृणा का भाव उत्पन्न हो रहा है। उद्दीपन गिद्ध, सियार, चील आदि द्वारा मांस नोच नोच कर खाया जाना। अनुभव क्या है? घृणा, घृणा उत्पन्न हो रही है। संचारी भाव दीनता, निर्वेद आदि। शांत रस, सांसारिक वस्तुओं से विरक्ति तथा सात्विकता का वर्णन ही शांत रस है। जब हम सांसारिक वस्तुओं से विरक्त हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं, तब शांत रस का जन्म होता है। उदाहरण, मन मस्त हुआ फिर क्यों डोले, हीरा पायो गांठ गठी यायो बार बार, वाको क्यों खोले। यह स्थायी भाव क्या है? वैराग्य है। शांत रस का स्थायी भाव वैराग्य है। आश्रय है कवि। विषय है ईश्वर, ईश्वर को देखकर वैराग्य भाव की उत्पत्ति होती है। उद्दीपन क्या है? ईश्वर भक्ति, सुलभ वातावरण। अनुभाव, ईश्वर की भक्ति में लीन होना, धन्यवाद करना, गाना। संचारी भाव प्रसन्नता, विस्मय आदि। अगला है हास्य भाव। किसी पदार्थ या व्यक्ति की असाधारण आकृति, विचित्र वेशभूषा, अनोखी बातों, चेष्टाओं आदि से हृदय में जब विनोद या हास्य का अनुभव अनुभव होता है तब हास्य रस की उत्पत्ति होती है। जब हम किसी मोटे इंसान या फिर नाटे इंसान को देखते हैं या फिर उसकी वेशभूषा को देखते हैं तो हमारे मन में क्या होता है? हास्य का, हाँ, हम हंसते हैं और हास्य रस, हास्य रस की उत्पत्ति होती है।
उदाहरण देखते हैं। गोपियाँ कृष्ण को बाला बना, वृषभान के भवन चली मुस्काती, वहाँ उसको नीज सजनी बता, रही उसके गुणों को बतलाती। स्वागत में उठ राधा ने ज्यों निज कंठ लगाया तो वे थी ठठाती। होली है होली है कहते तभी सब भेद बताकर खूब हंसाती। यह स्थायी भाव क्या है? हास। यहाँ पे हँसी मजाक हो रहा है। आश्रय है गोपियाँ, विषय है कृष्ण का गोपी रूप धारण करना। कृष्ण रूप, कृष्ण जी ने गोपी रूप धारण किया, जिस कारण हास्य रस की उत्पत्ति हुई। किसमें हुई? गोपियों में हुई। उद्दीपन होली के त्योहार का वर्णन है। अनुभाव गोपियों का हंसना, मुस्कुराना, कृष्ण की चेष्टाएँ। और संचारी भाव तब क्या उत्पन्न होगा? लज्जा, हर्ष, चपलता, चंचलता इत्यादि। रौद्र रस, रौद्र का अर्थ होता है गुस्सा। जब विभाव, अनुभाव, संचारी भाव के मेल से क्रोध स्थायी भाव का जन्म हो तब रौद्र रस की उत्पत्ति होती है। जब हमारे अंदर क्रोध स्थायी भाव उत्पन्न हो तब रौद्र रस उत्पत्ति होती है। उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उनका लगा, मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर जगा। यहाँ स्थायी भाव क्या है? क्रोध है। रुद्र रस का स्थायी भाव क्रोध है। आश्रय है अर्जुन। विषय है अभिमन्यु को मारने वाला जयद्रथ। उद्दीपन क्या है? अकेले बालक अभिमन्यु को चक्रव्यूह में फंसाना और सात महारथियों द्वारा उसे उस पर आक्रमण करना। अनुभव, शरीर का अपना क्रोध करना, मुख लाल होना। संचारी भाव, उग्रता, चंचलता आदि। भयानक रस, भय उत्पन्न करने वाली बात सुनने अथवा व्यक्ति को देखने, सुनने अथवा उसकी कल्पना करने से मन में भय छा जाए तो उस वर्णन में भयावह रस विद्यमान रहता है। जब हम कोई डरावनी वस्तु देखते हैं, डरावनी चीज़ें देखते हैं तो हमारे मन में भयावह रस उत्पन्न होता है। उदाहरण देखते हैं। एक ओर अजगर ही लखी, एक और मृगराय, विकल बटोही बीच ही परियो मुरझा खाए। यहाँ स्थायी भाव क्या है? भय है। भयानक रस का स्थायी भाव भय है। आश्रय है राहगीर, राह में चलता हुआ आदमी। विषय है अजगर, मृगराज, सिंह का राहगीर की ओर बढ़ना। उद्दीपन क्या है? भयानक जंगल। भयानक जंगल को देखकर और वो भय, भयावह रस, भयानक रस और तीव्र होता है। अनुभाव डरना, मूर्छित होना, बेहोश हो जाना। संचारी भाव क्या हो सकता है? मरण, बेहोश होना इत्यादि। इसके आगे हम देखेंगे अगला अद्भुत रस। अद्भुत अलग, किसी असाधारण, अलौकिक, आश्चर्यजनक वस्तु, दृश्य या घटना को देखने सुनने से जब आश्चर्य होता है तब अद्भुत रस की उत्पत्ति होती है। जब हम कोई अनोखा चीज़ देख लेते हैं तब हमारे मन में क्या होता है? तब हमारे मन में अद्भुत रस की उत्पत्ति होती है। उदाहरण देखते हैं। राग है कि रूप है कि रस है कि जस है कि तन है कि मन है कि प्राण है कि प्यारी है। यहाँ अद्भुत रस का वर्णन है। स्थायी भाव है विस्मय, आश्रय है सुदामा, उद्दीपन झोपड़ी के स्थान पर महल और दरिद्र ब्राह्मणी के स्थान पर वस्त्राभूषण से सज्जित होना। जब उन्होंने यह देखा तब सुदामा के मन में अद्भुत रस उत्पन्न हुआ। विषय नारी सुदामा की पत्नी। अनुभाव आश्चर्यचकित होना, आश्चर्यचकित हो जाते हैं। संचारी भाव हर्ष, खुश होना, मोह, मोहित हो जाना, स्मृति आदि। अगला है वात्सल्य रस। वात्सल्य रस आ, किसे कहते हैं? वात्सल्य रस का संबंध छोटे बालक बालिकाओं के प्रति माता पिता अथवा सगे संबंधियों का प्रेम एवं ममता के भाव को कहते हैं। उदाहरण देखते हैं। सोहित कर नवनीत लिए घुटुरन चलत रेणुतन मंडित मुख दधि लेप किए। यहाँ पे वात्सल्य रस का वर्णन है। हम देखेंगे सूरदास के पदों में वात्सल्य रस का वर्णन है, जहाँ उन्होंने कृष्ण का वर्णन किया है और यशोदा माता को दर्शाया है। स्थायी भाव यहाँ क्या है? वत्सल है। आश्रय क्या है? माता पिता। विषय क्या है? बाल कृष्ण। उद्दीपन कृष्ण के घुटनों तक धूल से भरा शरीर, मुंह पर दही का लेप, ये सबको इन सबको देखकर माता पिता के मन में वात्सल्य रस का, वात्सल्य रस की उत्पत्ति होती है। अनुभव हंसना, प्रसन्न होना, संचारी भाव विस्मित होना, मुग्ध होना इत्यादि। मुग्ध हो जाते हैं इतने अपने बालक को इस तरह से देखकर माता पिता। अगला है, अंतिम है भक्ति रस। ईश्वर के प्रति भक्ति भावना ही, भक्ति भावना स्थायी रूप से मानव संस्कार में प्रतिष्ठित होने से भक्ति रस की उत्पत्ति होती है। यहाँ पे भक्ति रस की, रस का उदाहरण देखते हैं। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, साधुन संग बैठी बैठी लोक लाज खोई, अब तो बात फैल गई जाने सब कोई। यहाँ यह मीरा का पद है और इसमें भक्ति रस दर्शाया गया है। भक्ति रस का स्थायी भाव क्या है? अनुराग, ईश्वर विषयक रति, ईश्वर के प्रति जो प्रेम है। आश्रय क्या है? कवयित्री मीरा है, उनके मन में ये भक्ति रस उत्पन्न हुआ है। विषय क्या है? कृष्ण, श्री कृष्ण को देखकर। उद्दीपन क्या है? कृष्ण लीलाएं, सत्संग। अनुभाव रोमांच, अश्रु, प्रलय। संचारी भाव हर्ष, गर्व, निर्वेद, औत्सुक्य इत्यादि। तो इस तरह से हमने यहाँ पे ग्यारह रस के बारे में देखा और उनके बारे में पढ़ा।